नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने एजुकेशन चैनल edutuber dev पर। तो दोस्तों, पिछले कुछ घंटों में कॉलेज लेक्चरर या यूं कहें कि असिस्टेंट प्रोफेसर 2020 के संबंध में चार प्रेस नोट जारी किए गए। जी हाँ दोस्तों, और आज इस वीडियो में हम उन प्रेस नोट्स में क्या कुछ कहने की कोशिश कर रहा है आरपीएससी वो सब समझेंगे। और जैसे मैंने आपको शुरुआत के भी कई सारे वीडियोस में बताया था कि जो डीएएफ है, Detailed Application Form है, वो जब आप अच्छे से भर के नहीं भेजते हो तो फिर कैसा प्रेस नोट जारी होता है, एक और अवसर मिलता है कि नहीं मिलता है, और फिर भी कोई अभ्यर्थी अपात्र होता है तो क्या स्थिति बनती है। तो देखिए, इन्हीं प्रेस नोट में वही सारी चीज़ें हम लोग समझेंगे। सबसे पहले प्रश्न प्रेस नोट है वो आरपीएससी ने उनतीस तारीख यानी कि आज ही को जारी किया है। देखिए इसमें क्या कहा है कि चौबीस एक दो हज़ार बाईस को जो रिजल्ट घोषित किया गया था, चौबीस एक दो हज़ार बाईस को दोस्तों दो रिजल्ट आए थे, एक तो एग्रीकल्चर का था और एक फिलोसफी का था। तो एग्रीकल्चर में तो आपको पता है कि इंटरव्यू डेट्स वगैरह सब आ चुकी है और इंटरव्यू भी जो है कल शुरू होने वाले हैं। अब दूसरा जो सब्जेक्ट है फिलोसफी यानी कि अपने दर्शन शास्त्र। अब देखिए इसमें क्या है कि जो अभ्यर्थी पास किए गए थे, दो पोस्ट हैं और छः अभ्यर्थी पास किए गए थे, लगभग तीन गुना अभ्यर्थी हो गए, दो इंटू तीन, और उसमें से एक अभ्यर्थी जो है उसको अपात्र पाया गया। तो अब जो रिजर्व लिस्ट जो है या यूँ कहें कि जो अभ्यर्थी मेन लिस्ट में चयनित नहीं हुए थे, अब उन अभ्यर्थियों की जगह एक नया अभ्यर्थी चुना गया है जिसके रोल नंबर है पच्चीस दस साठ। अब देखिए इस अभ्यर्थी को भी वही सारी प्रोसेस फॉलो करनी पड़ेगी। कौन सी प्रोसेस? जिसमें Detailed Application Form भरना है, उसके दो से तीन सेट तैयार करने हैं, एक अपने पास रखना है जो इंटरव्यू में जाते टाइम लेके जाना है, और एक अभी भर के भेज देना है। और कैसे क्या प्रोसेस है उन सारे वीडियोस के लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और कब तक भेजना है, चार चार यानी कि चार अप्रैल दो हज़ार बाईस शाम छः बजे तक जो है कार्यालय में आप भेज दें। उससे पहले ही भेजें, नहीं तो कई बार लेट वेट हो जाता है तो परेशानी हो जाती है। तो उस बेसिस पे ये सारी बात है। अब अगले प्रेस नोट देखें तो अगले प्रेस नोट जो है वो अलग अलग सब्जेक्ट्स के संबंध में। सबसे पहले अपने पंजाबी विषय जो है जिसका रिजल्ट सबसे लास्ट में जारी किया गया था दो मार्च 2022 को, उसके बाद कोई नया रिजल्ट नहीं आया है। दो पोस्ट इसमें है और जो अभ्यर्थी पास किए गए थे वो छः थे, तीन गुना। तो उसमें से दो अभ्यर्थियों के जो है दंथा जो अपने दस्तावेज होते हैं या यूँ कहें कि जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसमें दिक्कत आई। देखिए क्या है, पहली दिक्कत ये है कि जो रोल नंबर है दस इकसठ तिरसठ जनरल जो कैटेगरी है उनका एक अभ्यर्थी है जिन्होंने जो है NOC of the concern department, तो वो पहले से सर्विस में है और उन्होंने सर्विस जिस विभाग में कर रहे हैं उनकी एनओसी जो अनापत्ति प्रमाण पत्र होता है, नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, वो नहीं भेजा है, तो ये परेशानी है। सेकंड अभ्यर्थी जो है वो एमबीसी अभ्यर्थी हैं तेरह दस उनचास, उनके जो दिक्कत है वो ये है लेटेस्ट एमबीसी कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, पुराना है तो वो नया बना के भेजें। और एमए पंजाबी पार्ट वन मार्कशीट जो है वो नहीं है, तो पंजाबी में एमए है इनकी तभी इसमें आए हैं, और पार्ट वन यानी कि प्रीवियस एमए जो है उसकी मार्कशीट इन्होंने नहीं भेजी है, तो ये दो दस्तावेज जो है इनके कंप्लीट नहीं है, तो इनको वो कंप्लीट करवाने होंगे। अगला देखिए ये है जो म्यूज़िक वोकल जिसका रिजल्ट जो जारी किया गया था वो पंजाबी से पहले लोक प्रशासन और उससे पहले जारी किया गया था संगीत का। 21 फरवरी वो डेट थी अगर मैं गलत नहीं हूँ। तो तीन पद इसमें है, नौ अभ्यर्थी यानी कि तीन गुना पास किए गए थे और उन नौ में से सात अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत है। अब आप देखो नौ में से सात में दिक्कत, तो आप समझ सकते हो कि कॉलेज लेक्चरर बनने जा रहे हैं बट डॉक्यूमेंट्स पूरे सही से नहीं भेज पा रहे। तो पहले अभ्यर्थी इनके देखिए एक दो तीन चार पाँच समस्याएं हैं। अब इन सारी समस्याओं को तो अगर डिटेल में जानेंगे तो वीडियो बहुत लंबा चौड़ा हो जाएगा। मेन मेन देखें तो बोनाफाइड सर्टिफिकेट, एमए प्रीवियस की मार्कशीट नहीं है, BSc first year second year की मार्कशीट नहीं है। अब मैंने आपको कई बार कहा है कि जब आप ग्रेजुएशन की एक की मार्कशीट भेजो, ऐसा मत किया करो, आप वो उसका डिग्री भेजो, एक एक फाइनल ईयर की marksheet, second year first year सारी भेज दो यार। जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो सारे आप सेंड करो, इसमें आप कंजूसी मत दिखाओ कि मेरा तो ये है इससे पता चल जाएगा, ऐसे नहीं किया करो, आप पूरा फुल ऑन फाइल बनाओ उसमें। तो ये देखो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की मार्कशीट मांग ली और जो है बीएससी और उसमें शायद इनके जो है वो अपने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर की मार्कशीट मांगी तो उन्होंने फाइनल ईयर की दी और वही गलती की जो मैंने बोला अभी। और फिर सेकंड जो अभ्यर्थी हैं उन्होंने क्या किया, अपने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर और थर्ड ईयर तीनों की मार्कशीट बी म्यूजिक इन्होंने नहीं भेजी है। और फिर आगे देखें तो M A new E E W S certificate जो है अपने इकोनॉमी वीकर सेक्शन वो नहीं भेजा है, और एम ए की जो डिग्री है या प्रोविजनल सर्टिफिकेट है वो नहीं भेजा है, प्रोविजनल डिग्री भी चल जाती लेकिन नहीं भेजी। और an affidavit regarding change in self name and parents name, तो अपने जो नाम वगैरह बदले हैं उसके संबंध में जो एक एफिडेविट बनता है अपने शपथ पत्र, वो इन्होंने नहीं भेजा है, तो ये दिक्कत है। फिर जो अभ्यर्थी हैं उनके एफिडेविट नहीं है पिता के नाम में चेंज का, और ऐसे ही कुछ कुछ समस्या। और सबसे जो अंतिम अभ्यर्थी उन्होंने नेट सेट का कोई सर्टिफिकेट जो है नहीं भेजा है, तो वो सर्टिफिकेट भी भेजो और मार्कशीट भी भेजो। सर्टिफिकेट मेन रहता है जिसमें नीचे लिखा होता है कि असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए क्वालिफाइड किया, और अगर मार्कशीट है तो उसमें भी कई बार लिखा रहता है। मोस्टली सर्टिफिकेट ज़रूरी है, मार्कशीट है तो और ही अच्छी बात है। तो ये सारी दिक्कतें इसमें आई हैं। और अंतिम जो प्रेस नोट है वो देखिए, ये किस विषय का है, ये है अपने विधि यानी कि लॉ विषय का। और लॉ का जो रिजल्ट आया था वो आपको पता है पाँच फरवरी I think थी, पाँच या पंद्रह फरवरी थी उस दिन आया था। आठ पोस्ट है, पच्चीस अभ्यर्थी पास किए गए और पच्चीस में से देखिए आप लगभग बीस अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट्स में दिक्कत है, पच्चीस में से सत्रह अभ्यर्थियों के डॉक्यूमेंट पूरे नहीं हैं। तो आप सोचो कि आठ अभ्यर्थियों के ही हैं और कितना मतलब ये सोचने की बात है इसमें। और फिर आप देख लो सारी चीज़ें कि कहाँ कहाँ सर्टिफिकेट्स और मतलब बहुत ही सामान्य सी चीज़ें जो है वो भी इन्होंने नहीं भेजी है, तो ये ज़रूर देखने वाली बातें होती हैं, बट इन्होंने ये जो है गलतियाँ करी है। और नेट का सर्टिफिकेट नहीं भेज रहे हो और आप कॉलेज लेक्चरर बनने आए हो, कैसे होगा ये। और आगे देखिए और मैरिज सर्टिफिकेट नहीं भेजा, बोनाफाइड सर्टिफिकेट नहीं भेजा है, और आगे देखें तो नेट या पीएचडी का सर्टिफिकेट इनके बाकी है। तो यही सारी वो समस्याएं मैंने आपको शुरुआत में भी बताया था जब मैंने ये डीएएफ यानी कि Detailed Application Form जो है विस्तृत आवेदन प्रपत्र उसके संबंध वीडियोस बनाए थे, तभी मैंने आपको बताया था कि आप ये छोटी-छोटी कमियां हैं ना वो नहीं रखें। हालांकि एक और चांस आपको मिलेगा। कई सारे यूट्यूबर्स बोलते थे कि बस एक गलती रह गई तो बाहर हो जाओगे, ऐसा हो जाएगा। ऐसे नहीं होता। देखो नौकरी में सिलेक्शन बड़ा मुश्किल काम है, तो एक गलती पे तो बाहर नहीं करेंगे। लेकिन अगर ये जो डॉक्यूमेंट्स आपके मांगे हैं, अगर अभी तक आपने ये डॉक्यूमेंट्स जो है वो वहाँ जमा नहीं कराए आरपीएससी में और आपने नहीं भेजे, तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो फिर आपकी जगह जो जैसे शुरुआत में मैंने फिलोसफी यानी कि दर्शन शास्त्र का जो अपने नोटिफिकेशन तो नहीं कहेंगे, प्रेस नोट था, वो मैंने आपको बताया था, उसमें स्पष्ट रूप से ये चीज़ें थी कि उस अभ्यर्थी को अपात्र पाया गया। अब अपात्र कैसे पाएंगे? ये सर्टिफिकेट मांगे हैं, ये सारी योग्यताओं की जो चीज़ें हैं मांगी हैं, अगर सामने वाला पूरी नहीं कर पाता तो सीधी सी बात यह है कि उसको अपात्र मानेंगे और अपात्र मान के बाहर कर देंगे। भाई किसी से नेट सर्टिफिकेट मांग रहा आरपीएससी कि आप नेट का सर्टिफिकेट दे दो, वो नहीं दे पा रहा तो यार उनके पास है नहीं, और अगर है और फिर भी नहीं दे रहा तो भी वो नहीं है वो माना जाएगा। इसीलिए तो सीधा आरपीएससी उसको बाहर ही करेगी। अब कितने दिन उनको लेके बैठेंगे सिलेक्शन के बेस पे। तो फिलोसफी का जो प्रेस नोट है उससे आप सीख, सीख सकते हो कि आपको ये दोबारा गलती नहीं करनी। एक बार कर ली, अभी आपको पता चल गया क्या क्या कमी है, वो कमी आप पूरी करा दो। मैं तो कहूँ अजमेर ही चले जाओ और वहाँ जाके डॉक्यूमेंट जमा कर दो, सीधी सी बात ये है। और फिर भी अगर आप नहीं जा रहे, आप सोच रहे हो कौन जाए कौन आए, तो साहब बार बार कॉलेज लेक्चरर की जॉब जो है वो परमानेंट वाली है, गेस्ट फैकल्टी नहीं है, नहीं मिलती है, तो इसलिए थोड़ा आप इसमें ध्यान रखें। और नेक्स्ट जो भी अब बड़े-बड़े सब्जेक्ट्स आने हैं, ज्योग्राफी है, हिस्ट्री, हिंदी, पॉलिटी और भी बड़े-बड़े ए बी एस टी वगैरह, खूब सारे बड़े सब्जेक्ट, बिजनेस एड वगैरह आने वाले हैं, तो उसमें बहुत सारी गलतियां निकलने के चांसेस हैं। तो आप बिल्कुल भी गलती ना करें। सिलेक्शन बड़ी मुश्किल से लिया है आपने, तो डेफिनेटली ये भी आप ध्यान रखो कि आगे की जो प्रोसेस है वो भी मुश्किल है और उसको आपको अच्छे से ध्यान से पूरा करना है। बाकी जो भी अपडेट्स आएंगी तो फिर पहुंचा दूंगा वीडियोज़ या फिर कम्युनिटी पोस्ट के माध्यम से। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।